So hello and welcome to Delhi Bytes. Delhi Bytes में आप सबका एक बार uh, फिर से स्वागत है। <clears throat> As far as Delhi Bytes का बैच फोर कंसर्न है तो जहाँ तक मुझे याद है this was the last preparation class of this session क्योंकि uh, जब स्टूडेंट ज्वाइन करता है वो तो अपने नज़रिए से देखता है बहुत सी बातों को। अपने नज़रिए से देखने का मतलब है कि बहुत ही शॉर्ट टर्म नज़रिए से देखता है कि मतलब बहुत दूरदर्शिता का परिचय नहीं देता है। जैसे कि अब सी यू ई टी के एग्ज़ाम की बात करें या डी यू का या फिर किसी भी और यूनिवर्सिटी के B.Ed एंट्रेंस एग्ज़ाम के रिगार्डिंग बात करें तो <clears throat> पिछले दिनों सी यू ई टी में बहुत सारे चेंजेस आए हैं और ये सारे चेंजेस बहुत ही शॉर्ट नोटिस पर आए हैं, बहुत शॉर्ट नोटिस पर आए हैं। लेट से कि <clears throat> uh, आप मान लो कि मार्च तक कुछ नहीं चल रहा है, जो जैसे चल रहा है वैसे ही चल रहा है। अप्रैल तक सडनली वो जागें और हाँ हाँ ये सिलेबस, ये पेपर स्ट्रक्चर, ये फला चीज़ पूछेंगे, ये पूछेंगे, वो पूछेंगे, और उस हिसाब से देखा जाए तो एग्ज़ाम 10 जून तक ख़त्म हो चुका है, ठीक है। और जब ये सब सिस्टम जब शुरू होता है पेपर ऊपर चेंज होने का, तो हम लोग भी स्टूडेंट को कोई बहुत उस तरह से डिमोटिवेट नहीं करते हैं, because of the one single reason कि 50 से 70% स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो अपीयरिंग कैंडिडेट होते हैं, 50% तो मिनिमम जो अपीयरिंग कैंडिडेट होते हैं उसी साल जो है वो ग्रेजुएशन वगैरह कंप्लीट कर रहे होते हैं। तो उन बच्चों के साथ तो अलग ही समस्या थी, उनकी सेमेस्टर एग्जाम्स चल रहे हैं और साथ में आप बीच में सी यू ई टी का पेपर घुस के बीच में करवा रहे हो। और आज आप देखा जाए 20 जुलाई है, ठीक है, पेपर 10 जून को हुआ है। जब दिल्ली यूनिवर्सिटी ऑफलाइन पेपर करवाती थी ना तो अमूमन हमेशा डेट 24 जुलाई को पड़ता था और 16 अगस्त तक 5 कट ऑफ के बच्चों का एडमिशन भी ले लेते थे वो। और अब देखा जाए तो 10 जून को ऑनलाइन पेपर हुआ है, आज 20 जुलाई है। और जब अभी रिजल्ट्स आना शुरू करेंगे तो back to back, back to back आप सारा देखने को मिलेगा। तो अब इसमें भी होता क्या कि दूरदर्शिता का परिचय मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि वो अपना यूनिवर्सिटी वाला फ्रस्ट्रेशन कहीं नहीं समझ में आता है, तो आदमी सोचता है कि अच्छा चलो Delhi Bytes पर फी दिए हैं, यहीं ज्वाइन कर लेते हैं, यहीं अपना फ्रस्ट्रेशन रिलीज़ कर लेते हैं, ठीक है। क्योंकि आदमी जब प्रिपरेशन शुरू करता है तो स्टूडेंट क्या करता है कि <clears throat> बाय डिफ़ॉल्ट हम सब में प्रेजुडाइसेस होते हैं, पूर्वाग्रह होते हैं, आप लोगों में भी है। तो तुम जितना जल्दी इस बात को फिगर आउट कर लो अपने आप को सेल्फ रिफ्लेक्ट करके कि अच्छा मेरे अंदर कोई पूर्वाग्रह है किसी बात को लेकर। जैसे उदाहरण के तौर पर यहाँ बैठे जितने लोग हैं, किसी को किसी को अरविंद केजरीवाल में हीरो दिखता होगा, किसी को राहुल गांधी में हीरो दिखता होगा, किसी को नरेंद्र मोदी में हीरो दिखता होगा। अब सवाल ये है कि मान लो हम किसी विचारधारा से कनेक्ट हों तो आप कभी भी अपने हीरो को क्रिटिसाइज नहीं करना चाहते हो, क्योंकि हीरो को क्रिटिसाइज करने का मतलब होता है कि खुद की आइडियोलॉजी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं।
ठीक है, खुद के आइडियोलॉजी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। तो और नो बडी वांट्स कि आप अपने आइडिया को क्रिटिसाइज करो या कुछ करो। तो उसी पहलू में आता है कि जैसे मान लो बहुत से ऐसे बच्चे थे, मैं देख रहा था कि कुछ दिन पहले किसी ने कहा कि sir these people reply when they feel like replying. It, it is who it is they who decide which query is important or which query is not important. Yes, of course, I'm openly saying it is me who decides which query is important or which query is not important. For example, जैसे अभी आईपी का B.Ed का वो चल रहा था, किसी ने मैसेज किया कि सर सभी यूट्यूब चैनल्स पर बताया जा रहा है कि आईपी का काउंसलिंग चल रहा है। तो Delhi Bytes की तरफ से पता है कितना रिप्लाई आता है पूरे फ्रस्ट्रेशन के बाद, it is yet to begin, details will follow soon. अब इसमें जो स्टूडेंट का फ्रस्ट्रेशन और एंग्जाइटी है ना, वो एक सेंटेंस में निकल नहीं पाता है, और इसी से शुरू होता है उसका व्यापार। आपको एंग्जाइटी है, आपके एंग्जाइटी का होगा व्यापार। अब पिछले एक महीने में Delhi Bytes पर एक CUET का अपडेट आया होगा कि आंसर की रिलीज हो गया, चेक कर लीजिए, और एक आईपी को लेकर आ जाया होगा कि कॉलेजेस का कुछ लिस्ट उसमें कम शो कर रहा है। आप जाके यूट्यूब पे सर्च करो, आईपी का काउंसलिंग तीन चार बार हो चुका होगा उनके यहाँ। सवाल है कौन देख रहा है, आप ही लोग देख रहे हो। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मत देखो, मैं ये कह रहा हूँ कि उससे तुम्हारा कंफ्यूजन और बढ़ रहा है, तुम जो तुम्हारा एंग्जाइटी है ना उसके तुम बलि चढ़ जा रहे हो जाने अनजाने में, क्योंकि सेल्फ पर वो कंट्रोल नहीं है। यूट्यूब का एल्गोरिथम ऐसा है कि तुम एक वीडियो देखोगे दूसरा वैसा ही कुछ सजेस्ट कर देगा तुमको। आप जाके देख लीजिए, चार बार आईपी का काउंसलिंग हो चुका होगा और university is yet to begin. आप CUET पर देख लीजिए, वही रैंक और कट ऑफ उठा, रैंक कट ऑफ कह रहा हूँ, ये रिलीज हुआ है, क्या कहते हैं, स्कोर कार्ड, स्कोर कार्ड कह रहा हूँ, आंसर की। <clears throat> अब बहुत लोग का क्वेश्चन है कि सर मेरा इतना रैंक, मेरा इतना नंबर बन रहा है, हमको ये कॉलेज या यूनिवर्सिटी मिल जाएगा क्या? देखो, कमेंट मैं उस बात पे कर सकता हूँ, लेकिन it is totally foolishness at your end. बहुत ज़िंदगी में इंपॉर्टेंट होता है, अगर आपको कामयाब होना है ना तो कभी भी हमेशा सोच लो कि मुझे सही प्रश्न क्या पूछना है, नहीं तो तुमको हमेशा फ्रस्ट्रेटेड रहोगे, तुमको रिप्लाई नहीं कर रहे हैं। यूट्यूब पर जाएगा आदमी कमेंट करता है please please help me, help me, urgent, it is urgent, very important, reply me, reply me instantly. तो अगर बच्चे ये करते हैं Instagram पे, तो क्यों? क्योंकि आपको ये बात समझ में नहीं आ रही है कि आ, ये जो एंग्जाइटी वाली बात मैं कह रहा हूँ, जो फियर आपके माइंड में क्रिएट हो रहा है, राइट क्वेश्चन आप नहीं ढूंढ रहे हो। तुमको लग रहा है कि मेरा राइट क्वेश्चन यही है कि मेरा इतना नंबर बन रहा है, मेरे को कौन से कॉलेज मिलेगा।
जैसे मेरे से किसी ने पूछा, मैंने हमेशा ये बोला कि it is too early to comment कि किस नंबर पर CUET में कितना कट ऑफ बनेगा, लेकिन आप यूट्यूब पर चेक कर सकते हो, किसी किसी महान व्यक्ति ने उसे बहुत सारा ज्ञान दे रखा होगा। हकीकत क्या है कि इस साल कितने बच्चे CUET में पीजी वाला B.Ed वाला मॉड्यूल सेलेक्ट करके अपीयर हुए हैं, ये आप नहीं जानते हो। क्यों नहीं जानते हो? क्योंकि मान लो पहले कोई बच्चा फॉर्म फिल करता था, तो मान लो BHU का फॉर्म फिल किया, अब वो मान लो Bihar, eastern UP, northern Maharashtra side का है, नॉर्दर्न मध्य प्रदेश साइड का है या छत्तीसगढ़ साइड का, वो मान लो BHU भर दिया, तो जो दिल्ली के इन एंड अराउंड वाले हैं वो BHU नहीं भरते थे। लेकिन अब की बार जब काउंसलिंग में जब फॉर्म फिल कर रहा है, उसी पेपर कोड से DU में भी जाना है, BHU में भी जाना है, तो उसको बस एक एक्स्ट्रा टिक करना है। तो जब आपका एडमिशन होने लगता है ना, तो फिर विचारधारा भी चेंज होती है, आप वो सारा कुछ भी करते हो जो आप नहीं करने वाले रहते हो। लेट से कि कोई बच्चा ऐसा हो, लेट से कोई ऐसा बच्चा हो, मान लो वो बिहार में रहता हो या ईस्टर्न यूपी में रहता हो, जहां पर BHU एक बहुत प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशन है और उनकी प्रायोरिटी में रहता है, क्योंकि BHU के B.Ed का फीस भी ऐसे ही पाँच दस हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये है, चार हज़ार रुपये कैंपस का है फीस शायद। तो वो क्या सोचता है, देखो अब अब देखो मान लो वो फॉर्म फिल करेगा तो क्या सोचेगा कि अच्छा DU भी सेलेक्ट कर रखा था, अब मान लो किसी कारणवश उसका DU में हो जाए, जो BHU में होने लायक रहेगा उसकी प्रोबेबिलिटी ये भी रहेगी कि DU में हो जाए, तो वो जानते हो क्या सोचेगा, अबे यार कहीं और एडमिशन लेंगे, हम दिल्ली जैसे शहर में जाके अगर तैयारी करेंगे, कुछ भी करते हैं, तो लड़का है, मेल का एक्सपेंस मान लो छः से सात हज़ार रुपये, एकदम बहुत हम्बल, मतलब हम्बल से भी नीचे रह रहा हो, फ्लैट व्लैट लेके, तो छः से सात हज़ार रुपये, मतलब एकदम बस समझ लो जी खा रहा हो, जिसमें खाना भी वो खुद बनाता हो, ठीक है, बिना मेड उठ के, तो छः से सात हज़ार रुपये उसका एक्सपेंस पड़ता है, लड़की रहेगी तो दस हज़ार रुपये मिनिमम। तो जानते हो फिर आदमी क्या सोचता है कि अरे यार साल भर इतना फीस देंगे, इससे अच्छा ये है कि डी BHU का अगले साल फिर इंतजार करेंगे, किसी प्राइवेट कॉलेज में लाख रुपए का फी दे के एडमिशन लेंगे, इससे बढ़िया DU में पाँच हज़ार रुपये फी दे के एडमिशन ले लो, और वो खर्चा जो दूसरे कॉलेज में करके दोगे वो क्या करो तुम सात आठ आठ दस दस हज़ार रुपये करके हर महीने देते रहना दिल्ली में एक्सपेंस के नाम पे। तो इससे कट ऑफ का सिनेरियो बहुत बदल जाता है, क्योंकि वो जो ऑडियंस है ना वो बल्क में नहीं है, आप गेज नहीं कर पाओगे कितना है, क्योंकि कोई भी जो भी प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटीज हैं उनमें देखोगे सीट्स बहुत कम है, 230-40 सीट BHU में होगा, तीन उन सौ सीट DU में है, अगर मैं होम साइंस से का वो हटा दें हिसाब किताब तो। <clears throat> तो ये चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगा। तो कट ऑफ पर जब कोई कमेंट आपसे कर रहा है तो आप टोटली अपने आप को बेवकूफ़ बना रहे हो, बस तुम मतलब थंबनेल वमनेल देखे यूट्यूब पर, और अननेसेसरी आप अपना टाइम किल कर रहे हो, और अननेसेसरी टाइम किल करने से एक अलग तरह का एंग्जाइटी क्रिएट होता है आपके माइंड में, जिससे आप कुछ और प्रोडक्टिव नहीं कर पाते हो। सिंपल सी बात है, जिससे कुछ और प्रोडक्टिव नहीं कर पाते हो। अब आपको बताया ना CUET मार्क्स वाला सिचुएशन की कोई कमेंट कर ही नहीं सकता अभी, क्योंकि पहले क्या होता था तुम DU का फॉर्म अलग भर रहे हो, BHU का अलग भर रहे हो, अब क्या है सारी यूनिवर्सिटीज उसी उसी एग्जाम से ले रही हैं, कोई कहीं जाएगा कोई कहीं जाएगा, अच्छे खासी यूनिवर्सिटीज उसी में से एनरोल्ड है।
तो कट ऑफ का सिनेरियो चेंज हो जाएगा, पहला चीज़। दूसरा चीज़, एक बच्चा जो BHU में सेलेक्ट हो सकता है, हाई प्रोबेबिलिटी होती है कि वो DU में भी सेलेक्ट हो जाएगा। उसका जो एग्ज़ाम को, जो एग्ज़ाम में पेपर सॉल्व करने की जो तासीर होती है उतना डेवलप हो गया होता है उसमें कि दूसरा वाला एग्ज़ाम देता है तो उसको भी क्वालिफाई कर लेगा। तो अब क्या है कि सेम बच्चा, समझ रहे हो, सेम बच्चा जो रैंक पर है वो DU में भी जा सकता है, वो BHU में भी जा सकता है। वो किसमें जाएगा अभी डिसाइड नहीं हुआ है, क्योंकि सेम CUET के फॉर्म से दोनों जगह एलिजिबल है वो। तो मेरिट पे आप कभी कमेंट अभी कर ही नहीं सकते। अगर आपको मतलब जेन्युइनली समझ है, एक वो हिंदी में कहा था ना, अधजल गगरी छलकत जात, तो या तो ऐसा हो कि मान लो मैं इस मसले में थोड़ा सा जो है मेरा ट्यूबलाइट फ्यूज रहे तो मैं आगे शुरू कर दूँ, दोस्तों तुम्हारा 300 के अंदर रैंक आ रहा है तो तुम्हारा एडमिशन श्योर है, हो जाएगा DU में, बिना इस बात को गेज किए कि हो सकता है एक ही रैंक पर 50 लोग हों। ठीक है, ये भी आपको समझना जरूरी है, एक ही रैंक पर 50 लोग हों, क्योंकि जैसे जैसे नंबर कम आते होते जाता है ना, एक ही रैंक पर लोग भी बहुत सारे होते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि जैसे मान लो मैंने क्या बोला कि अभी तक CUET वाले रिजल्ट नहीं दिए हैं, कुछ नहीं दिए हैं, और काफ़ी समय हो गया पेपर हुए, कोई ज़रूरी नहीं था कि आप 10 जून को फिर पेपर करा दो, फिर आप बच्चों को फिर 10 जुलाई को करा लेते। अगर आपको एडमिशन अगस्त में ही करना था तो आप 10 जुलाई को करा लेते पेपर, कम से कम इसी बहाने अच्छे खासे बच्चों का सेमेस्टर एग्जाम और दुनिया भर की और सारी चीज़ें थी, ओवर हो जाता, और 90% बच्चे 10 जुलाई के अराउंड फ्री थे। तो ये क्यों आपसे कह रहा हूँ, क्योंकि इसका पहले आपको समझ डेवलप करना जरूरी है कि मैं एग्जैक्टली कहाँ पर खड़ा हूँ, कितना रैंक नंबर मेरिट क्या कैसे बन रहा है, आप कभी नहीं जानते हो कि क्या होगा। तो आप सेल्फ रिफ्लेक्ट भी थोड़ा सा करना सीखो, थोड़ा सा चिंतन करना सीखो, चिंता नहीं। और चिंतन करने के लिए जरूरी क्या है कि सही चिंतन आप तभी कर पाओगे जब आपको फैक्ट्स को लेकर ना सही आइडिया होगा। 75 जगह किसी के पास प्लीज हेल्प प्लीज हेल्प करके भीख मांगने से अच्छा है कि खुद ही आईपी के पोर्टल में लॉगिन करके चेक कर लो। अगर काउंसलिंग हो रहा होगा तो वह खुद ही शो करेगा तुमको, स्टार्ट फिलिंग चॉइसेस और दुनिया भर के उसमें टैब्स एक्टिवेट हो जाएंगे, तुमको खुद दिख जाएगा। एक बार भी तुम लॉगिन करके चेक कर लोगे तो, एक बार भी। क्योंकि अब जैसे मान लो उन लोगों से पूछोगे जो भी आप यहाँ पे इस तरह से कंफ्यूज हो रहे हो, पूछोगे तो जानते हो सब क्या कहेंगे, पूरा वीडियो देखोगे अंत में कहेंगे तो ये था बीटेक और एमसीए के बच्चों के काउंसलिंग का डिटेल, B.Ed वालों का बहुत जल्द आएगा। हाँ तो मतलब ये तो मुझे पता ही था, और तुम शुरू से अंत तक देख लिए, क्यों देख लिए? क्योंकि तुम भी खाली बैठे हो, टाइम का कोई प्रोडक्टिव यूज नहीं है, खाली बैठे हैं, यही सर्च कर रहे हैं रिजल्ट कब आएगा वो कब आएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं करना है, मैं ये कह रहा हूँ इससे आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है जो आप फिगर आउट नहीं कर पा रहे हो। और इसका एक बहुत सिंपल सा तरीका ये भी है, अगर एंग्जाइटी मान लो कंट्रोल नहीं हो रहा है तो अपना फ्रस्ट्रेशन Delhi Bytes पे रिलीज कर लो।
कि ये तब बताते हैं जब इनको ज़रूरत महसूस होता है, हमको ज़रूरत नहीं महसूस होता है जब इंपॉर्टेंट होता है। जब कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आएगा जेन्युइनली जहाँ कुछ चेंज हो रहा होगा तो आपको हम लोग खुद ही अपडेट कर देंगे। अब जैसे कि जैसे मान लो जो आईपी का काउंसलिंग का फॉर्म फिल हो रहा था, पहली बार फिल हो रहा शुरू हुआ, अपडेट किया गया, दूसरी बार डेट एक्सटेंड हुआ, अपडेट किया गया, तीसरी बार नहीं किया गया। पता है क्यों? जिस बच्चे को एडमिशन लेना है ना, दो बार डेट एक्सटेंशन पर्याप्त है काउंसलिंग का फॉर्म फिल करने के लिए। उसके बाद जो रह गए हैं ना उनको छोड़ दो, उनका कुछ नहीं होने वाला है। सिंपल सा लॉजिक है। सत्ताईस से तीस, ये, ये बहुत रूट साउंड कर रहा है लेकिन ये ट्रुथ है, ये फैक्चुअल डेटा है कि आप समझ रहे हो तुमको एडमिशन लेना है इस साल, तुम पहले राउंड में नहीं फिल कर रहे हो काउंसलिंग का फॉर्म, दूसरे राउंड में भी एक्सटेंड हो गया, नहीं फिल कर रहे हो, और सात तारीख को आके सर फिर से डेट एक्सटेंड होगा क्या? नहीं, Abhilash sir has no reply for that. मतलब you can not be so casual about it. तो आप फैक्ट्स को लेकर ना थोड़ा आप लोग सजग रहोगे, अच्छा ये क्या चीज़ है, ये कैसी सारी चीज़ें पूछ रहा है, क्या एग्जाम का डेटा है, क्या एनालिसिस है, ये सबको आपको बेसिक फैक्चुअल आइडिया होना चाहिए। फिर जाके आप धीरे धीरे करके Career में उसको अडॉप्ट करो, क्योंकि अच्छे खासे लोग इसमें ऐसे भी हैं जो नेक्स्ट ईयर फिर तैयारी करेंगे, क्योंकि उनको ये एहसास हो जाता है यार मेरे को कुछ आ नहीं रहा है, क्योंकि 90% परसेंट candidates Indian education system में ग्रेजुएशन में कुछ नहीं सीखते हैं, कुछ नहीं सीखते हैं, घूमते घामते भी नहीं है सब। अगर घूमते घामते हो ना तो भी मैं बहुत अप्रिशिएट करूँगा कि भाई अभी लद्दाख थे, फिर निकल गए बंगाल, निकल गए, फिर निकल गए सुंदरबन, फिर निकल गए कहीं और, ठीक है, ट्रेन में जनरल कोच से लेके sleeper, AC first AC, second AC, third AC सब में ट्रेवल किए हैं, जाके जहाँ जैसी जगह मिली घूम ही रहे हैं, यही कर रहे हैं, तो भी कोई बुराई नहीं है, वो वो भी नहीं कर रहे हैं। तो होता क्या है, इसका आपको इम्पैक्ट दिखेगा अपने Career में, नॉलेज को लेकर आपको इसका इम्पैक्ट दिखने लगेगा। And B Ed is just beginning. तो आप देख लीजिए कि, क्योंकि देखो बहुत मैटर करता है कि आपका फाइनेंशियल कंडीशन क्या है। फाइनेंशियल कंडीशन सही है तो एक साल पढ़ना है कि एडमिशन लेना है, क्योंकि एक बार एडमिशन ले लोगे ना तो फिर B.Ed में एक अलग दुनिया चल रही होती है, फिर एक अलग मझार में डूब जाते हो दो साल तक, ठीक है। आपको ये भी होना चाहिए कि किस तरह के जॉब सेक्टर्स आपकी फैमिली आपसे एक्सपेक्ट करती है। जैसे कि आ, <coughs> जैसे कि होता क्या है कि आ, जैसे मान लो अच्छे खासे बच्चे ऐसे होते हैं जो middle class, lower middle class से आते हैं, तो उनको गवर्नमेंट जॉब ही एक ऑप्शन होता है। तो I was talking to my handler I think ten to fifteen days, ऐसे ही रात में मीटिंग में बैठ के ऐसे ही कुछ गॉसिप कर रहे थे हम लोग। तो हमने बोला कि देखो प्रॉब्लम गवर्नमेंट का जैसे जो Decision होता है जॉब वॉब पर या एंटरप्रेन्योरशिप वगैरह जो भी बात करती है गवर्नमेंट बिजनेस को लेकर, हमने कहा प्रॉब्लम क्या है ना कि जो बच्चा ग्रेजुएशन से निकलता है उसको उसके पास कोई और ऑप्शन भी नहीं, उसको कुछ और समझ में भी नहीं आता है। उसको लगता है ग्रेजुएशन के बाद क्या करें, तो सरकारी नौकरी की तैयारी एक ऑप्शन दिखता है।
तो हमने कहा कि इसमें बच्चे को भी ब्लेम देना बहुत गलत नहीं है, क्योंकि उसको वही एक ऑप्शन दिखता है, उसके अगल बगल सारे लोग ही वही हैं जो उसी ऑप्शन को एक्सप्लोर कर रहे हैं। तो किसी ने मेरे से बोला कि सर तो फिर आप क्यों नहीं जो है कुछ टाइम तक गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन किया है, क्या किया? तो हमने कहा because it was not my dream, it was my family's dream. क्योंकि मेरे को कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर है, क्योंकि why should I not go to government job, nobody asked me, it's my father's Decision और ड्रीम कि अच्छा he should go in government job. ये मेरे फादर का सपना था, मेरा नहीं। तो 90% ऑफ द स्टूडेंट्स प्रॉब्लम भी क्या होती है कि they are living someone else's dream. खुद पता नहीं है क्या करना है, एक्सप्लोर करेंगे नहीं राइट टाइम पर, क्या करना है, तो एसएससी का फॉर्म आया तैयारी कर लो। 90% बच्चों का पता है डी ट्रिपल एस बी का भी जो चल रहा है दिल्ली बैच, पता है क्या क्वेरी है, सर फॉर्म रिलीज हो गया क्या, जो पुराने B.Ed वाले हैं। पता है ऐसे बच्चों को मैं चाहता नहीं हूँ कि ज्वाइन करें बैच हमारे यहाँ। अबे फॉर्म रिलीज अगर हो गया ना बाई गॉड तो तुम्हारा कतई नहीं निकलेगा, क्योंकि एक बार फॉर्म रिलीज हो गया ना तो 2 से 3 महीने के अंदर पेपर हो जाएगा। और जब तुम इस प्रश्न पर पहुंचे हुए हो ना कि फॉर्म रिलीज होगा तो हम अपने आप को तैयारी शुरू करेंगे, तो तुम गॉन केस हो। तो तुम्हें कंपटीशन का आइडिया नहीं कि डी ट्रिपल एस बी में चल क्या रहा है। तुम इस बात को महसूस नहीं कर पा रहे हो कि न्यू दिल्ली इंडिया का कैपिटल है, और जो लोग अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट्स में जॉब कर रहे होते हैं ना वो भी चले आते हैं डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम में। क्योंकि केवीएस तो भारत भ्रमण के लिए बहुत अच्छा है। केवीएस में होता है कि आप पूरा ऑल ओवर इंडिया पोस्टिंग होता है। इंडिया में आप लोगों को पता होगा जगह जगह केंद्रीय विद्यालय हैं, हर जिले में, हर प्रदेश में, तो कहीं भी ट्रांसफर होता है। पता चलेगा जम्मू रहोगे, अगला ट्रांसफर हो गया बेंगलोर, नॉर्थ से साउथ, फिर कहाँ हो गया मेघालय में, वहाँ जाके रहो। तो केवीएस में ऐसा ट्रांसफर होता है। तो वो बच्चे डी ट्रिपल एस बी वाला भी आके देते हैं और आपके सामने बहुत जल्द दिखेगा। तो पता है प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि उसको ये नहीं समझ में आ रहा है कि अगर डी ट्रिपल एस बी जैसे एग्जाम को क्वालिफाई करना है तो पहले तो वो एक बार केवल प्रिपेयर करेगा। हकीकत तो यही होती है कि पहले तो तुम केवल एक बार प्रिपेयर करोगे, फिर तुमको समझ में आएगा एग्जाम और कंपटीशन में चल क्या आ रहा है, फिर साल डेढ़ साल बाद जब दोबारा वैकेंसी आएगी तब तुम फाइट करने लायक होगे। हकीकत ये है। लेकिन अब होता है क्या ना, विशफुल थिंकिंग नाम की चीज़ होती है। जो बच्चा नॉर्मल B.Ed में नहीं सेलेक्ट हो पा रहा है, क्लास में फर्स्ट सेकंड थर्ड टॉप 10 में भी नहीं है, टॉप 15 में भी नहीं है, वो बच्चा भी क्या सोचता है कि आ, सरकारी नौकरी का फॉर्म है, डी ट्रिपल एस बी वाला भर दे रहा है। क्योंकि 1% प्रोबेबिलिटी भी अपने आप को लेकर होप रहता है ना, तो आदमी उस पर काम करता है। और ट्रुथ क्या है कि हो नहीं रहा उसका। तो मैं बता रहा हूँ 90% बच्चों का यही क्वेरी है, सर फॉर्म रिलीज हो गया क्या, फॉर्म रिलीज हो गया। क्योंकि फॉर्म रिलीज हो जाएगा तो कोई बैच ज्वाइन करेंगे। जब फॉर्म रिलीज हो जाएगा तो तुमको पैर के नीचे जमीन खिसक जाएगी।
उसी डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम में 120 मिनट में 200 क्वेश्चन करना, हम कहें पेपर आसान हो तो भी 200 क्वेश्चन करना है 120 मिनट में, आधी से ऊपर महान आत्माएं तो वो भी होंगी 200 क्वेश्चन विजिट नहीं कर पाएंगी। तो आपको बार बार सेल्फ रिफ्लेक्ट करना होगा, मैं कहाँ खड़ा हूँ और अपकमिंग डेज में कौन कौन सा एग्जाम या जॉब हमको देना है। तो गवर्नमेंट है या प्राइवेट है, आपकी फैमिली कंडीशन, फैमिली बैकग्राउंड, आपके खुद के एम्बिशन, आपकी खुद की इच्छा, इस पर डिपेंड करता है। तो आपको शुरू से फिगर आउट करना होता है। और कोई आप में से देखो, मुझे लगा कि अच्छे खासे कैंडिडेट्स यहाँ ऐसे हैं जिन्होंने आईपी का फॉर्म नहीं फिल कर रखा है, लेकिन अगर चार बच्चे भी फिल कर रखे होंगे जो दिल्ली वाले हैं, तो आप एक चीज़ नोटिस करो, तुम्हें शुरू से अंत तक कुछ नहीं पता होता है वो क्या करने वाले हैं। आखिरी समय तक सब बोल रखे थे कि पेपर ऑनलाइन कराएंगे, आखिरी समय तक। एग्जाम आते आते पेपर ऑफलाइन होगा। बहुत फर्क पड़ता है भाई ऑनलाइन ऑफलाइन का, बहुत फर्क पड़ता है कट ऑफ पे। फिर काउंसलिंग के फी का पता नहीं कब का पेमेंट करा लिए हैं सारे, सब उसका हो गया, इन्हीं का नहीं हुआ है। नया नोटिस जारी करके केवल 16 कॉलेज का नाम दे रखे हैं। आपको समझ में आता है कि अगर जेन्युइनली उसमें से 8 कॉलेज बाहर कर दिया गया होगा तो अच्छे खासे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो बाहर हो जाएंगे, उनका एडमिशन नहीं होगा। तो ये चीज़ तो आपको भी पता नहीं होता है, होता है कि ऊंट किस करवट बैठेगा। मतलब कहने का सेंस है कि उस फील्ड को एकदम पूरा छान के एक्सप्लोर कर लो। और हाँ, कभी भी ये चीज़ मत एक्सप्लोर करिए कि जो आपने Decision लिया है Career में वो सही है कि गलत। अबे तुम्हारा Decision सही है, गलत और सही तुम उसको बना रहे हो। Decision तुम्हारा सही है, Decision में कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि तुम कोई से भी Career फील्ड कुछ भी Decision ले लो तो उस फील्ड में कोई एक ऐसा व्यक्ति होगा जो करोड़ों बना रहा होगा, तो तुम ना रोल मॉडल के तौर पर उसी को देखो। अगर तुम सड़क पर चाय बेचने भी खड़े होगे तो बहुत सारे ऐसे चाय वाले ठेले बेच रहे होंगे जो लाखों करोड़ों कमाते हैं, करोड़ों कमाते हैं, रिपीट करोड़ों कमाते हैं। बहुत से ऐसे चाय वाले ठेले वाले होंगे, बहुत से ऐसे पकौड़े वाले भी होंगे। तो Decision गलत चाय बेचना है पकौड़े बेचने का नहीं है। Decision है कि तुम एक करोड़ उस तरह से काम नहीं कर रहे हो कि उसमें एक करोड़ कमा सके। तो उसी तरह कोई सेक्टर आप चूज कर रहे हो, लेट से मैं बात कर रहा हूँ B.Ed के रिगार्डिंग, तो अब सर स्कोप है क्या इस फील्ड में? अबे यार स्कोप तो भीखमंगई में भी है भाई, कई कई ऐसे दिल्ली में तुम्हें भीखमंगे मिल जाएंगे कनॉट प्लेस पे ना भाई, तुमसे ज़्यादा कमाते हैं, लाखों लाखों रुपए कमाते हैं सब, लाखों लाखों रुपए। और तुमको देखते ही बच्चे के मुंह में खाली दूध का बॉटल लगा के, अरे साहब कार तुम्हारी रुकी नहीं, खिड़की पर खड़खड़ाना शुरू, वो भी लाखों कमाते हैं। अगर आपको ठीक से थोड़ा आइडिया हो स्टैटिस्टिक्स का तो कहीं कहीं ऐसे गरीब में लाखों लाखों बनाते हैं भाई। शाम का पाँच हज़ार रुपये अपना लेके जाते हैं।
तो अब क्या स्कोप तो फिर उसमें भी है तो इसको Decision गलत नहीं है, Decision को गलत सही बना रहा, कोई सा भी डिग्री ले लो यार, कोई सा भी डिग्री ले लो, सब में अच्छा करने वाले कर रहे हैं और जो ख़राब करने वाले, जो नहीं करने वाले लोग हैं, नहीं कर रहे हैं। वो छोटा सा चाय बेचना है, हम के लेट से ट्यूशन पढ़ाना है, बहुत से ऐसे ट्यूशन पढ़ाने वाले हैं अस्सी अस्सी हज़ार एक एक लाख रुपए भी कमाते हैं होम ट्यूशन से, बड़े बड़े ट्यूशन पकड़ रखे हैं उन्होंने होम ट्यूशन से, बहुत से ऐसे लोग हैं उसमें कम कमाते हैं। तो ये चीज़ है कि आप क्या चीज़ को रोल मॉडल के तौर पर देख रहे हो, जो कि बहुत काउंट करता है। और वो जब आप रोल मॉडल डिसाइड कर लोगे तो आपको पता चल जाएगा अपना Career का क्या है। अदरवाइज आपके पास एंडलेस शिकायत है, एंडलेस। सेम पेपर दे के दो बच्चे दो तरह का फीडबैक देते हैं मुझे। कोई बच्चा कहेगा सर जो आपने पढ़ाया था पूरा पूरा डायरेक्ट उसमें से आया, कोई आएगा कहेगा सर इन्होंने कुछ करवाया ही नहीं था, लास्ट मोमेंट तक ये चल रहा था, वो चल रहा था, फलाना चल रहा था, ढिकाना चल रहा था। लेकिन कोई बच्चा जनवरी से मेरे पास होगा तो तारीफ करेगा, क्योंकि जनवरी में मैंने उसको दूसरा मॉक दिया था और अप्रैल में आते आते उसका मॉक का वो चेंज हो गया और उस बच्चे को बिना कुछ बोले अपडेटेड मॉक हम लोगों ने खुद दिया, जहां पर मैं चेकमेट कर सकता हूं इस बात को कह के कि अरे अब वो तो अपडेट हो गया ना, तो नया वाला चालो चालो तो फिफ्टी परसेंट ऑफ, तुम नया वाला फिर से परचेज करो। लेकिन कोई बच्चा अगर अप्रैल में आएगा तो वो जानते हो क्या कहेगा, अब इन्होंने तो बारह ही मॉक दे रखा है, इस प्राइस पॉइंट पे तो बारह मॉक कम है। कोई जनवरी वाला होगा तो जानते हो क्या कहेगा, यार हमको इन्होंने पुराना वाला भी दिया था, मतलब बच्चों को हम लोग अच्छा खासा मॉक दे चुके थे ऑलरेडी, जब अपडेट हो गया तो फिर अपडेटेड वाला दिया, ठीक है, तो वो तारीफ करेगा। तो डिपेंड करता है किस फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे आप खड़े होकर देख रहे हो, कहाँ पर आप खड़े हो। तो सेल्फ रिफ्लेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग अभी Career के जिस भी मुहाने पर खड़े हो, आप देख लीजिए कहाँ पर खड़े हो। मैं बार बार कहता हूँ कि तुम्हारा माइंड भी इस लेवल पर विकसित है कि नहीं है कि तुम चिंतन कर सको, ये भी एक प्रश्न चिन्ह है। प्लस अगल बगल लोग आपके ऐसे होने चाहिए जिनका मेंटल क्वेश्चन आपसे ऊपर हो। नाइन्टी परसेंट लोग सलाह मशवरा भी उन्हीं से करते हैं जिसका तुम्हारा ब्रेन का लेवल और उसका दोनों का सेम ही रहता है। तो पहुंचोगे भी कहाँ, वहीं जहां तुम्हारा बेवकूफ़ आदमी जिसे तुम सलाह ले रहे हो जहां तक पहुंचा हुआ है, क्योंकि तुम उससे अपने बारे में डिस्कस भी इसलिए कर पा रहे हो क्योंकि तुम्हारे लेवल में ही है। तुमसे बहुत हाई फाई लेवल का होगा, तुमको टाइम ही नहीं डिस्कस करने का। आप में से कितने ऐसे लोग हैं जिसको लगता है कि कोई एक आईएएस ऑफिसर तो तुम जाओगे चार घंटा बैठ के डिस्कस कर लोगे क्या करना है नहीं करना है। हाँ, अपने फ्रेंड को बोल सकते हो कि हाँ बहन तू क्या कर रही है, आ, वो क्या नाम है वो, अरे यार वो लड़की नहीं थी, देख एस डी एम बन गई तो पति के साथ छोड़ दी, गलत है। खुद चार कटोरे में मुंह लगा रखे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, अगले को मीडिया हाईलाइट कर रहा है तो गलत हुआ, गलत हुआ, पूरा केस पे एकदम अपडेटेड है।
तो it it is you what you want to like मतलब तुम क्या जो है मतलब क्या uh, चीज़ परसीव करना चाहते हो? और हकीकत क्या है कि तुम जलते हो। क्योंकि एक कोई एसडीएम हो, तुम उसको क्रिटिसाइज नहीं कर पा रहे हो तो अब तुमको वही उसका पेन पॉइंट मिला है, कमज़ोर पॉइंट तो तुम उसी बात पे क्रिटिसाइज कर रहे हो कि उसको ऐसे करना चाहिए था। हकीकत क्या है, बीस साल के नए कपल का चिट्ठा खोल दो तो मेरा पहला बॉयफ्रेंड ने क्लास टेंथ में बन गया था सर, लेकिन हम तुम्हारा से चला नहीं तो फिर हम लोग ट्वेल्थ में जो है we broke up it was very painful ठीक। हाँ बस तुम्हारी तुम्हारी स्टोरी जो है अखबार में नहीं छप रही है, तुम तुम सही सही बात नहीं। हाँ क्यों, उसके बारे में डिस्कस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आज बड़े आदमी पे छींटा पड़ा है तो जितने आम गरीब बैठे सबको मजा आ रहा है, कुछ मिला है शाम को खाना खाते समय बड़े आदमी के बारे में बात करने के लिए। ट्रुथ यही है कि आप मतलब कोर्ट वोर्ट में चले जाओगे ना, इस तरह के भर भर के केसेस हैं यार। कॉलेजेस में हो जाता है, कई बार लड़की लड़के का बहुत मदद करती है, लड़का बिट्रे का लड़का एंड वाइस वर्सा, बहुत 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 सारी चीज़ें हैं, ठीक है। लेकिन मैं क्या कह रहा हूँ, मेंटल क्वेश्चन की आप अपने फ्रेंड से बात कर रहे थे Career के रिगार्डिंग, उसने ये टॉपिक छेड़ दिया, अब इस टॉपिक पर आईक्यू दोनों का मैच करता है, तो डिस्कशन इतना हॉलिस्टिक होगा और इतना मजेदार डिस्कशन होता है। वो ज्योति मौर्य वाला आप लोगों ने सुना था ना, और फिर वो एक कौन सीमा हैदर या क्या है, वो भी कुछ चल रहा है नया एंटरटेनमेंट। तो अब इन सब पे क्या इतना फर्स्ट क्लास डिस्कशन हो सकता है, दो ऐसे लोग जिनकी बौद्धिक चेतना एकदम नीचे हो, फर्स्ट क्लास एकदम गॉसिप, ठीक है, दो कम बौद्धिक चेतना वाले लोगों का first class gossip, IQ level match हुआ, डिस्कशन शुरू। अब हाई क्वेश्चन वाले आदमी से बात करोगे तो तुमको दो गाली देके भगा देगा, पाँच मिनट बाद पागल चूल्हे में जाए, क्या करना है हमें। तो जब मैं चिंतन वाली बात कर रहा हूँ तो ये भी बहुत मैटर करता है कि आपके इन एंड अराउंड कोई ऐसा व्यक्ति या ऐसा आदमी है कि नहीं जो आपसे फ्यूचर ऊपर बात करता हो। फ्यूचर ऊपर बात करने का मतलब ये हवा हवाई बातें नहीं, मतलब कि वो अपने Career में, अगर तुम किसी ऐसे आदमी से बात करते हो जो अपने Career में करोड़ बनाने की बात करता है ना, तो तुम देखोगे कि तुमको भी लाख में मजा नहीं आएगा। और मान लो तुम किसी ऐसे आदमी के बगल में बैठे हो जो Career में दस हज़ार रुपये बनाने की बात कर रहा है, तो लगे हाँ मेरा भी वहाँ हो जाता तो मेरा पंद्रह बनने लगता।
तो ये बहुत डिपेंड करता है कि आपके इन एंड अराउंड कैसा है, क्या है, किन लोगों से आप बात कर रहे हो, क्या कर रहे हो। तो ये भी आपको देखना होगा भाई क्या डिस्कस करना है, नहीं करना है। और हाँ लास्टली देखो ऐसा भी हो सकता है कि आपके अगल बगल ऐसा कोई ना हो, ऐसा कोई नहीं है तो सबसे बेस्ट चीज़ है तुम इंटरनेट पर थोड़ा खंगालोगे ना ठीक से तो तुमको मिल जाएगा। लेकिन ये ध्यान रखना कि जैसे एक मैं बच्चों से हमेशा क्या कहता हूँ कि यूट्यूब पढ़ने की जगह नहीं है, YouTube is a entertainment based platform. जब गूगल ने उसको पहली बार बनाया था तो उसको पढ़ने के दृष्टिकोण से नहीं बनाया था, गूगल ने उसको इंटरटेनमेंट के लिए बनाया था, तो इसीलिए वो इंटरटेनमेंट के हिसाब से चलता है। इंटरटेनमेंट का हिसाब क्या होता है? व्यूज़ के हिसाब से चलता है कि शुरू हो गया आईपी का काउंसलिंग, तो यूट्यूब ने उसको तुमको दिखाया, तुम इंटरटेनमेंट के लिए उसको देखे, उस पर वीडियो पे आया व्यू, उससे कुछ एडवर्टाइजमेंट हुआ, उसको कुछ गूगल एडसेंस से पैसा बना और तुम्हारा एंग्जाइटी भी रिलीज हो गया, फ्रस्ट्रेटेड थे तुम, नीचे कुछ कमेंट वमेंट किए, तो वो एंटरटेनमेंट के लिए, एजुकेशन के लिए नहीं है। किसी तुम ढंग के टीचर से पूछोगे ना, तुमको वही कहेगा जो मैं कह रहा हूँ कि भाई से परेशान मत हो, उस पर वेट एंड वॉच करो, क्योंकि वो एंटरटेनमेंट के लिए बना है, वो प्लेटफॉर्म एंटरटेनमेंट बेस्ड है। तो अब है क्या कि वहाँ पर ना, तो वहाँ पर वो चीज़ ऊपर आएगा जिसमें इंटरटेनमेंट हो, और इंटरटेनमेंट कब हो? जब बिना काउंसलिंग के मैं काउंसलिंग पर एक वीडियो बना दूं। इंटरटेनमेंट उस बात में है। जैसे कि कुछ दिन पहले तक देखते थे, साल भर तक हर दिन मीडिया वाले जो है जिम योंग किम को, नॉर्थ कोरिया को सुबह शाम अमेरिका पर अटैक कराते थे। इस समय पुतिन का नया हथियार, अबे पुतिन के पास नया हथियार है तो डेढ़ साल से काहे नहीं चला दे रहे हो? लगातार यूक्रेन में लड़ रहे हो, डेढ़ साल से रखे क्यों, चला दो। क्या रसिया मार देगा अब की बार न्यूक्लियर बम? डेढ़ साल से सब मीडिया वाले न्यूक्लियर बम ही चला रहे हैं, क्यों? न्यूज़ में कुछ नहीं है, एंटरटेनमेंट। तो यही चीज़ आपके साथ भी हो रहा है, आप यूट्यूब पर उस चीज़ को सर्च कर रहे हो, वो एंटरटेनमेंट पर है, वो व्यूज़ में सबसे टॉप में आ रहा है और आप भटक जा रहे हो। तो अगर तुम यूट्यूब पर भी सब सर्च कर रहे हो, गूगल पर सर्च कर रहे हो, तो कोई भी ढंग का वो होगा ना, वो पचास वीडियो तुम कहीं एक्सप्लोर करोगे तो एक कोई ऐसा होगा जो एकदम रसातल में एकदम नीचे कहीं कोई होगा जो अकेले बैठ के कंटेंट बना रहा होगा, जिसको कोई देख नहीं रहा होगा, उसका कंटेंट बहुत ज़बरदस्त होगा। वो तुमको ढूंढना पड़ेगा, लेकिन ढूंढते भी कैसे हैं वो भी एक तरीका है। क्योंकि देखो होगा क्या, क्वाइट पॉसिबल, क्वाइट पॉसिबल कि मान लो, वैसे तो ऐसा है नहीं, कल को Delhi Bytes कहे कि हम यूपीएससी की तैयारी करा रहे हैं, ठीक है, अब तुम यूपीएससी सर्च करो तो मैं प्लेटफॉर्म्स का नाम लेके नहीं कहूँगा, लेकिन इंडियन क्रिकेट टीम का जर्सी आपने देख रखा है, किस कंपनी का नाम लिखा रहता है, ठीक है, one of the popular academy जिसका पूरा सीरीज आता है, संदीप भैया, फलाना भैया, यूट्यूब यूट्यूब पर पूरा सीरीज आता है, तो क्वाइट पॉसिबल कि वो लोग सबसे टॉप में आ जाए और तुम उनको कैच भी कर लो, लेकिन वो तुम्हारा कंसर्न एड्रेस नहीं करेंगे, तुम्हारा कंसर्न एड्रेस नहीं करेंगे।
और तुम देखा करो, जैसे तुम मॉल से कोई सामान खरीद के लाते हो, मॉल से कोई कच्चा आइटम खरीद के लाए, सब्जी खरीद के लाए, कुछ खरीद के लाए, तो तुम कंप्लेन भी नहीं करते हो और तुम्हारे पास कंप्लेन करने के लिए जगह भी नहीं होता है। और जो सब्जी वाला होता है ना, उसका एक आलू भी सड़ा निकल जाए, अगले दिन जाकर गाली दोगे, अरे भैया कल ले गए थे बैगन, दो बैगन काटे, दो में से तो एकदम अंदर पूरा वो निकला। तो बैगन वाला गलती से ये बोल दिया, अरे बैगन के अंदर थोड़ी ना बैठे हैं, तो अगले दिन से तुम उसके यहाँ रुकोगे नहीं, कहोगे बहुत इसके बहुत मुँह चढ़ा हुआ है, इसको इसके यहाँ नहीं लेना है। मॉल में तुम क्या स्पेंसर्स में जाना बंद कर दोगे? नहीं। इस सिटी में ये वाला स्पेंसर्स, अगले सिटी में अगला वाला स्पेंसर्स, अगला वाला रिलायंस डिजिटल। तो ये चीज़ भी आपको भी देखना होगा कि आप अगर अपने Career के लोगों को लेकर कुछ ढूंढ रहे हो तो वो हो सकता है कि कोई कोई बहुत ही आ, आ, बहुत ही बहुत बहुत नीचे कोई ऐसा हो, जैसे आपको एक एग्जांपल दें, इस फील्ड से हट के एग्जांपल देता हूँ। देखो, क्योंकि मैं कभी भी किसी टीचर का नाम लेके क्रिटिसाइज नहीं करना चाहता हूँ, कोई चाहे कितना भी बिजनेस करे, कोई मार्केटिंग करे, कुछ भी करे। मैं एक अलग फील्ड का एग्जाम्पल लेके दिखाता हूँ। जैसे मान लो स्टॉक मार्केट है, तो अगर मैं जैसे ही स्टॉक मार्केट में सर्च करूँगा तो कुछ कुछ बहुत पॉपुलर नेम्स हैं और उनका पूरा ढंग का प्लेटफॉर्म है भाई, उनका पूरा वेबसाइट है, ऐप है, पूरा कोचिंग वोचिंग दुनिया भर का चल रहा है, पूरा एकदम होता है कि कर्म कांड को पूरा बढ़िया व्यवस्था कर रखे हैं सब, तुमको लगेगा कि यहीं सीखने वाले हैं। तुम उनका दो सौ रुपये का वेबिनार मीट ज्वाइन करोगे तो बीस हज़ार का कोर्स बता देंगे, क्योंकि उनका टारगेट ही रहता है दो हज़ार लोगों को जोड़ना है, इसमें से बीस बच्चों को भी निकाल लेंगे, उनका काम हो गया। अच्छा, लॉजिक क्या कहता है, अगर तुम सीरियसली स्टॉक मार्केट से उतना कमा रहे होते तो बच्चे को स्टॉक मार्केट का कोचिंग नहीं दोगे। स्टॉक मार्केट का कोचिंग वही देता है जो स्टॉक मार्केट से नहीं कमाता है, जिसके इतने लॉसेस हो चुके हैं जो रिकवर करने जा रहा है। क्योंकि तुम इतना कमा सकते हो तो अपने घंटा और बच्चे के साथ क्या भेजा चाट रहा हो, मार्केट में पैसा लगा के छोड़ दो, अपना डबल कर लो। ट्रूथ क्या है, ये वो लोग हैं जो नहीं कर रहे हैं। अब जैसे I tell you truth, मैं एक ऐसे स्टॉक पर एक एक लड़का अकेले पूरा बनाता है और कोई उसका बहुत घटिया, उसके वीडियो का रिकॉर्डिंग क्वालिटी वालिटी ना बहुत घटिया है, लेकिन एक दिन में आठ आठ नौ नौ वीडियो रिलीज कर देता है। मैं सोचता हूँ यार ये कैसे कर देता है, लेकिन रिकॉर्डिंग क्वालिटी वालिटी बहुत पुअर है, कोई थंबनेल वमनेल कुछ नहीं, मतलब बस ऐसे ही। लेकिन क्या गजब का इन्फॉर्मेशन देता है वो, बहुत तगड़ा इन्फॉर्मेशन देता है। And I can like openly claim to my students हाँ उस इन्फॉर्मेशन से I have made thousands and lakhs. उसके इन्फॉर्मेशन से, इन्फॉर्मेशन मैंने सुना, खुद भी मैं रिसर्च करता हूँ, खुद भी मैं उस पर रिसर्च करता हूँ। तो ये आपके भी Career में लागू हो रहा है कि जब तुम कोई चीज़ सर्च कर रहे हो ऑनलाइन, कुछ पता कर रहे हो कर रहे हो तो कैसे पता करना है।
ठीक है, कैसे पता करना ये भी आपको देखना होगा कि हम कहाँ पर खड़े हैं, कैसे पता होगा। अदरवाइज यार हर चीज़ का पेड कोर्स क्लास आता है, तुम अपनी ज़रूरत देखो। ठीक है, जैसे डी ट्रिपल एस बी वाले में बताया ना, ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। जैसे अच्छे खासे बच्चे ऐसे हैं जो डी यू के ट्वेंटी ट्वेंटी फोर सेशन के लिए अभी से कॉन्टेक्ट कर रहे हैं, और पता है अ, हम लोग ओपन कर दें तो वो दो पैसा दे के ही जाएगा, लेकिन हम एनरोलमेंट ही नहीं ओपन कर रखे हैं, क्योंकि पहले मैं खुद भी देखना चाहता हूँ जो रिजल्ट आ रहा है, क्योंकि अपकमिंग एग्जाम की क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। ऐसा थोड़ी है कि बस एडमिशन ले लिए बात खत्म। क्यों? क्योंकि लास्ट ईयर तो क्या हुआ था कि भाई मैं मिड अप्रैल में था, बीस अप्रैल आई रिमेंबर, पंद्रह या बीस अप्रैल का डेट था, अचानक पंद्रह अप्रैल का डेट था आई गेस, और इन्होंने सडनली सी यू ई टी ने नोटिस जारी किया कि हर सब्जेक्ट का अलग अलग पेपर होगा, चार अलग अलग कोर्ट के अलग अलग पेपर होंगे। मैं कभी अपने स्टूडेंट के पास ये नहीं किया कि अच्छा तुमको उस वाले में ऐड कर दिया कि इस वाले में, जो बच्चा आईपी, क्योंकि पहले नोटिस ये आया था कि आईपी वाले भी CUET से ही लेंगे, आईपी के सारे बच्चों को मैंने ऐड कर दिया, सुबह शाम क्लासेस मैंने कराई, एक तरह से समझ लो वो फ्री में ही पढ़ लिया उस चीज़ को, उसमें हमको कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, उसके बाद भी क्रिटिसिज्म हुआ, और मुझे पता था कि जब सेशन एंड होगा तो क्रिटिसिज्म होगा, क्योंकि अगर आप फील्ड में कुछ उतर के कर रहे हो, मतलब नाले में उतरे हो सफाई के लिए, तो मेरा शरीर गंदा होगा, ये मुझे पता है। लेकिन आप देखो कि आप कहाँ पर खड़े हो, आप सब लोग, क्योंकि आज देखिए आज बीस जुलाई हो गया है और बीस अगस्त भी आ जाएगा, और हाँ बीस अगस्त तक ये डिसाइड हो जाएगा कि आपका एडमिशन इस साल होगा, आप इस साल कर रहे हो, डिग्री ले रहे हो कि नहीं ले रहे हो, और नहीं ले रहे हो तो क्या कर रहे हो, you are up to what. क्योंकि अगर तुम्हारा ड्रॉप करने का प्लान नहीं था और सडनली ड्रॉप करने का प्लान आ जाता है ना, तो थोड़ा सा यार अंदर से आदमी मतलब वो श्योर नहीं रहता, कांपने लगता है, उसको लगता है करें कि ना करें। जो एक साल ड्रॉप कर दिया रहता है वो सोचता है अभी मेरा एडमिशन नहीं होगा तो हम दोबारा ड्रॉप नहीं कर सकते हैं, ये भी माइंड में आता है। कुछ का भाई बहुत से ऐसी मतलब उसमें इस केस में तो मुझे बहुत बुरा फील होता है, बहुत से ऐसी फीमेल कैंडिडेट आती हैं, मेल में तो ऐसा नहीं है, सब मेरे घर वाले मेरी शादी कर देंगे, हमको इसी साल एडमिशन लेना है। तो मेरे को लगता है यार अगर दो साल में शादी कर देंगे तो इसी साल एडमिशन लेके क्या करोगी, क्योंकि तब भी अभी भी तुम ग्रेजुएट हो रही हो, अभी भी तुम पढ़ ही रही थी, अभी तो दो साल में भी तुम पढ़ ही रही होगी, मतलब अरे बीए की जगह B.Ed पढ़ रही होगी, लाइफ में थोड़ी ना कुछ बदल रहा है, अरे किताबों का वो चेंज हो जाएगा। अरे बचपन में चंपक पढ़ते थे, बाद में जो है डिपेंडिंग ऑन पुरुष महिला फैशन फेमिना और दुनिया भर का अलग अलग मैगजीन पढ़ने लगे।
फिर चंपक से आदमी मनोहर कहानियाँ कब पढ़ने लगा, कब देखने लगा, तो वो बदलाव कैसे हो जाता है पता तो है नहीं। तो बस किताबों का वो चेंज हो जाता है, पढ़ने के लिए तो चीज़ें वैसे ही हैं। तो वो बच्चे पे भी लागू होता है भाई, वो बीए में तुम्हारे कर रहे हो, शादी कर देंगे, हाँ तो B.Ed में भी बस किताबें चेंज हो जाएंगी, ज़िंदगी वैसे ही चल रही होगी तुम्हारी, तो भी कर देंगे अगर मतलब शादी एक पैमाना है तो। तो अलग अलग तरह के लोग होते हैं, अलग अलग तरह का वो होता है। आप लोग, मैं बार बार जो सेल्फ रिफ्लेक्ट वाली बात कह रहा हूँ, वो चीज़ तुम करो, और अगर कोई नहीं मिल रहा है तो भाई अपने थॉट्स को आप पेपर पर भी लिख सकते हो। ऐसा लोग सजेस्ट करते हैं और मैं भी मानता हूँ कि इसका फ़र्क पड़ता है। दो मैंने कभी खुद नहीं किया है क्योंकि कभी मुझे उस तरह से आवश्यकता नहीं पड़ती है, प्लस मुझे लिखने का काम बहुत बोरिंग लगता है इसलिए भी। ठीक है, ये सेल्फ रिफ्लेक्ट करके मैंने फिगर आउट किया कि मैं क्यों नहीं लिख रहा हूँ, लेकिन बहुत कारगर होता है। और हाँ, जब तुम अपने विचारों को लिखते हो और तुम दस दिन बाद पढ़ते हो ना, तुमको पता चलता है कि अभी तो हम गलत बात लिखे हैं, जैसा मैं सोच रहा था वैसा हुआ नहीं, इसमें इस बात में ये खामी है, तुमको दिख जाएगा। दस दिन बाद तुमको अपने प्लान में फ्लॉज दिख जाएंगे, तो तुम सेल्फ रिफ्लेक्ट करने लगते हो। क्योंकि जब तुम मान लो कोई पॉइंट लिखे, उस पॉइंट पर तुम विचार किए, तुमको चार और परिदृश्य से पता चले कि अच्छा इसमें ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। तो जब नोट करते हो ना तो आपका मतलब you start talking to yourself, ठीक है। तो वो सब छोटी छोटी चीज़ें मैटर करती हैं, ठीक है। खैर चलिए, अगर मैं इस तरह का एक्सप्लेनेशन शुरू करूँगा तो घंटे भर मैं Career पता चला समझाता रहूँगा आपको। थोड़ा सा अपना रोज़मर्रा की तो तुम्हें वाले डिस्कशंस पर आ जाते हैं कि B.Ed की काउंसलिंग वाउंसलिंग पे क्या चल रहा है, सारा कुछ क्या चल रहा है। आज का सेशन मैंने बैच फोर के साथ ऐसे ही इसलिए रखा था क्योंकि ये मेरा इकलौता ऐसा बैच है जिससे मेरा इंटरेक्शन बहुत अच्छे लेवल पे नहीं रहा है। जो सेक्शन ए में जिन बच्चों को रखा गया था उनसे तो रहा है, लेकिन बी it language का बच्चा हो या साइंस का हो या फिर किसी और पेडागॉजी का हो, तो उससे उस लेवल पे इंटरेक्शन नहीं रहा है थोड़ा सा, ठीक है। प्लस एग्जाम्स भी बहुत जल्दी हुए थे इस बार, भगवान जाने क्यों बहुत जल्दी कराना था। अगर बहुत जल्दी कराना तो रिजल्ट दे देते, क्योंकि अब देखो उधर आर आई वाले हैं, वो अलग मार्क्स किए हुए बच्चे को, ग्रेजुएशन का मार्कशीट अपलोड करो। अभी दस दिन पहले पेपर दिया, कहाँ से मार्कशीट अपलोड करेगा वो? कोई आप में है आर आई का जो फॉर्म फिल किया, बार बार अपडेट आ रहा था कि मार्क्स अपडेट करिए, क्योंकि forty percent merit R I में मार्क्स तो बनना। अभी दस दिन पहले वो एग्जाम दिया है, उसका नंबर कहाँ से आएगा, कहाँ से अपडेट करेगा वो? तो उसका फ्रस्ट्रेशन भी Delhi Bytes पे निकाल लेगा, अरे तुम लोग कुछ बताते नहीं, अबे हमारे तुम्हारा नंबर थोड़ी ना बता देंगे कितना तुम पा रहे हो। और जब वो फिल करा रहे तो भाई क्या फिल करोगे, बैठे रहो, तुम भी बैठे रहो, हम भी बैठे रहो, तमाशा चल रहा है, दोनों लोग बैठ के देखेंगे। जो बच्चा दस दिन पहले पे वो दिया है, तुम उससे अभी वो करा रहे हो, लोगों का जून एंड तक तो एग्जाम ही चल रहा था सेमेस्टर, उस जिसका अब जिसका रिजल्ट आ चुका है उसको नहीं समझ में आ रहा, जिसका नहीं आया वो क्या फिल करे। आर आई वाले चार बार मैसेज कर रहे हैं उसको।
तो ये सब कुछ कुछ चीज़ें हैं। यहाँ आप देखिए अभी इस रंगमंच पे आप कहाँ खड़े हैं और वहाँ से थोड़ा थोड़ा करके आप लोग डिसाइड करिए, एक एक करके धीरे धीरे करते जाइए तो कुछ एक बेहतर परिदृश्य सामने प्रकट होगा और तब जाके कुछ रास्ता बनेगा। और कोशिश करिए कि डिस्कशन और तमाम ऐसे लोगों से करें जिनका मेंटल क्वेश्चन आपसे ऊपर हो, क्योंकि मतलब सुन तुम अपने दोस्त को भी सकते हो, मैं मना नहीं करूँगा, लेकिन होता क्या है ना, सेम उम्र या सेम फ्रेंड के लोग जो कम एक्सपीरियंस वाले होते हैं ना, सेम बौद्धिक स्तर पर बात कर रहे होते हैं, ठीक है, सेम बौद्धिक स्तर पर बात कर रहे होते हैं, तो उस बौद्धिक स्तर को भी आपको इवॉल्व करना ज़रूरी होता है। चलिए खैर, आप लोगों के भी थोड़ा आप डाउट ले लेता हूँ मैं, एक एक करके आप लोगों से थोड़ा बात कर लेता हूँ। देखो ये था ओवरऑल Career को लेकर जो बात मैं कर रहा था अभी तक, उन बातों से रिलेटेड किसी को कुछ समझना है तो फिर मैं आपके B.Ed वाले प्रश्न पर आता हूँ। कुछ इस तरह का कोई बच्चा जिसके माइंड में कुछ इस तरह का प्रश्न उठ रहा हो, जीवन दर्शन या किसी इस तरह की बातों को लेकर, कोई भी ऐसा, जस्ट रेज your hand. कोई नहीं है, चलिए ठीक है, फेयर इनफ। इफ कोई भी ऐसा है, you can raise your hand, don't be sceptical कि मैं हैंड रेज करके पूछूं क्या बात करूं, सर जज नहीं करेंगे, बाकी के लोगों को आपसे कुछ पड़ी नहीं है। एनीवन? चलिए आ जाते हैं अपने normal day to day question पर। सर आंसर की कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा? यस, B.Ed entrance exam को लेकर किसी कैंडिडेट को कोई डाउट, क्वेरी, कुछ भी कोई कंसर्न हो, या आपको अपने निजी Career से रिलेटेड कोई कंसर्न हो, please feel free, raise your hand. अगर किसी को कोई डाउट नहीं है तो I don't have any problem, I want to like conclude the session. चलिए ठीक है, सो आई थिंक किसी भी कैंडिडेट को कोई डाउट नहीं है, that is really great कि आप लोगों को कोई कन्फ्यूज़न नहीं है। तो बहुत जल्द आप लोगों के CUET का रिजल्ट वगैरह सारा कुछ आ जाएगा, और जो भी स्कोर कार्ड वगैरह रिलीज़ होगा, तो जो भी एनालिसिस वगैरह होगा वो सब कुछ आपको Delhi Bytes पर टाइम टाइम देखने के लिए मिलेगा। जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होंगे, जहाँ पर जेन्युइनली आपका कंसर्न जो है इंपॉर्टेंट है, जहाँ पर आपकी फी, मतलब कुछ आवश्यकता हो फॉर्म वॉर्म फिल करने में, काउंसलिंग है या कुछ है, उन सब जगहों पर Delhi Bytes आपको एक्टिवली देखने के लिए मिलेगा। बाकी का कुछ और समस्या रहेगा तो feel free to discuss the same in the next session. That will be all for now. I guess किसी भी कैंडिडेट को कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। So thank you all of you, बहुत सारी शुभकामनाएँ एंड बेस्ट विशेस।
अच्छा जी Pooja, she'll be the first and last candidate जिसे मैं क्वेरी लूंगा। यस पूजा। हम्म, Good evening Pooja.
हाँ, good evening sir.
हम्म।
हाँ सर, मेरा क्वेश्चन सीटेट को लेकर था, जो बैच थर्टी फर्स्ट जुलाई से स्टार्ट होने वाला, तो थर्टी फर्स्ट से स्टार्ट होगा?
आ, शायद डेट पोस्टपोन किया जाए, क्योंकि वो डेट ये सोच के रखा गया था कि CUET और IP जिस हिसाब से चल रहे थे ये लोग अपना एडमिशन करा लेंगे, ठीक है।
मतलब डेट एक्सटेंड होगी sir? Yes sir.
तो मोस्ट प्रोबेबली फिलहाल तो देख के लग रहा है कि नहीं करा पाएंगे, ठीक है, तो उसको 15-20 दिन के लिए एक्सटेंड किया जा सकता है, ठीक है।
Okay sir.
हम्म। और यस, उसमें ये बात जो लिखा गया ना कि सिलेक्शन नहीं तो फी वापस, वो किया जाएगा, ठीक है। That that is something that I have also decided to get it done. तो I am also keeping my fingers cross. तो मैं भी चाह रहा हूँ जल्द से जल्द एडमिशन हो जाए, सो that 2 से 3 महीने लगातार उसमें ढंग से प्रिपरेशन करना भी ज़रूरी है, मतलब क्योंकि, अ, सीटेट का एग्ज़ाम कोई बहुत कठिन नहीं है, लेकिन जब बच्चा नया नया आता है तो वो भी कठिन ही होता है, ठीक है, ये चीज़ है। चलिए ठीक है, thank you everyone, thank you all of you,
Thank you sir.
Thank you, thank you.